कल क्या मंजर था? कल यहाँ पे
कल डेढ़ से दो बजे के समय अचानक धुआं दिखाई पड़ा। हम लोग को लगा कि भाई क्या हो गया, किसी के किसान के घर में तो आग नहीं लग गया।
कल आप लोग भगवान भरोसे बचे हैं।
भगवान भरोसे साठ प्लस वाले जितने भी हैं उन लोगों के लिए सांस लेना दिक्कत हो गया था।
क्या लाभ मिला आपको इस पावर प्लांट बनने से?
यहाँ के लोगों को चॉकलेट मिला, मिठाई के आशा में थे कि बड़ा बड़ा रसगुल्ला मिलेगा, लेकिन मीठा टॉफ़ी। यहाँ कुआं का पानी पीने के लिए लोग विवश हैं, शुद्ध हवा नहीं मिल पा रहा है। और गर्मी का तो खैर कहना ही नहीं है, जो हम लोग चैन की ज़िंदगी जीते थे आज हम लोग तकलीफ़ की ज़िंदगी जी रहे हैं।
बिजली की समस्या क्या है?
अभी आप हमारे नज़दीक आए हुए हैं, मैं बिजली रहता तो मैं घर में बैठा था, गर्मी से मैं बाहर आपको बैठाया हूँ जो स्वच्छ हवा मिले, अंदर तो रहने लायक नहीं है।
इस तरह से पावर प्लांट बनना क्या देश हित के लिए अच्छा है, यहाँ के लोगों के लिए अच्छा है, किसके लिए अच्छा है या बुरा है?
कुछ ही दिनों के बाद हम लोगों को गांव छोड़ के भागना पड़ेगा। जब स्वस्थ जीवन नहीं रहेगा, स्वस्थ हवा नहीं मिलेगा, स्वस्थ पानी नहीं मिलेगा स्वच्छ, तो हम लोग यहाँ कैसे रह पाएंगे।
पावर प्लांट के लिए जो ये बनाया गया है, डैम बनाया गया है, वहाँ पे कौन सी किस्म की ज़मीन थी पहले?
सब उपजाऊ ज़मीन थी जो अभी वहाँ तो बेकार हो गया। हम लोगों का जीने का माने कृषि बहुल क्षेत्र था ये। देखिए, हम लोग तो विकास की सपना देखे थे तो लग रहा था कि विकास होगा। अब मुआवजा से संतुष्ट ज़मीन रहता तो उससे बेसी कीमत मिलता। हम किसानों के लिए वहाँ उतना महंगी फीस उस दे के पढ़ाना संभव।
तो किसके लिए स्कूल किसने खोला है? ntpc ने फीस लेके पढ़ाती है या फिर प्रभावित?
फीस फीस लेकर के नाम है कि हम सुविधा दे रहे हैं, चार हज़ार के जगह हम एक हज़ार ले रहे हैं, तो एक हज़ार क्या लेंगे, वो तो तीन हज़ार ले रहे हैं, एक हज़ार छूट मिल रहा है।
हाँ। जिस जगह पे हम बैठे हैं, ये मेरे पीछे अगर आप देखेंगे तो ये उत्तरी Chota Nagpur North Karanpura super thermal power limited NTPC के द्वारा संचालित है। अटल बिहारी वाजपेयी ने 1999 में उद्घाटन किया था और जिस तरह से प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को भारत रत्न बीजेपी ने दिया, यहाँ के लोगों की तकलीफ़ें क्या थी कि कल जिस तरह से पावर प्लांट में आग लगा, ये पहली बार नहीं है। ये भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ ntpc का करार है, वो दोनों मिलकर इस पावर प्लांट को, एक्चुअली ntpc इस पावर प्लांट को संचालित करेगी और भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड इस पावर प्लांट को बना रही है। दोनों भारत सरकार की कंपनी है।
ये पहली घटना नहीं है। कल जो आग लगा और जिस तरह से यहाँ यहाँ से मीडिया ने तो इसको कवरेज नहीं दिया, लेकिन जिस तरह से सुनने में आया था कि लोगों को सांस लेने में तकलीफ हो रही थी, दमकल की गाड़ियाँ मंगाई गई पर आग काबू नहीं हो पाया। और जितने भी अगल बगल जितने भी गांव हैं सबको उस समय क्या हुआ होगा वही हम समझने की कोशिश करने के लिए हम यहाँ पे आए हैं। एक्चुअली में ये चतरा में आता है, चतरा ज़िले में टंडवा है और अभी हम गाड़ी लॉन्ग में बैठे हैं, ये भी प्रभावित क्षेत्र है। और कल अचानक एक आग लगती है, पूरा धुएं का गुबार इस गांव को चपेट में लेता है। अगर सुरक्षा के मानकों से अगर देखा जाए तो जिस तरह से कल आग लगी वो बहुत बड़ी घटना थी। सामने लोग रहते हैं, पावर प्लांट पीछे है, एक पावर प्लांट चालू है जिसकी बिजली शायद हम इसकी पुष्टि नहीं करते, बड़कागांव जा रहा है और जहाँ से कन्वेयर बेल्ट चलती है और वहाँ से कोयले की ढुलाई होती है। काका हैं हमारे साथ, हम समझेंगे कि कल क्या परिवेश रहा होगा यहाँ पर, किस तरह से कल क्या मंजर था। काका कल क्या मंजर था कल यहाँ पे?
कल डेढ़ से दो बजे के समय अचानक धुआं दिखाई पड़ा।
हम्म हम्म
हम लोग को लगा कि भाई क्या हो गया, किसी के किसान के घर में तो आग नहीं लग गया। लेकिन देखते देखते ऐसे लगा जिसे पूरा क्षेत्र फैल गया और बढ़िया से दिखाई नहीं पड़ रहा था।
हम्म
लग रहा था कि पूरा पहाड़ उठ के आ रहा है। लोगों को श्वास माने सांस लेने में दिक्कत हो रही थी वो धुआं के कारण। खैर भगवान की कृपा कि हवा का रफ्तार अधिक था,
हाँ, कल धूल हवा ज़्यादा चल रहा था,
ज़्यादा चल रहा था, इसलिए यहाँ के लोगों को जान माने बचने में सहयोग हुआ। और नहीं तो जिस स्थिति से आग लगी थी उसका अंदाज़ा तो माने क्या कहा जाए, यहाँ के लोगों को साथ क्या बीता है ये तो हम ही लोग जान रहे हैं।
मतलब कल आप लोग भगवान भरोसे बचे हैं।
भगवान भरोसे साठ प्लस वाले जितने भी हैं उन लोगों के लिए सांस लेना दिक्कत हो गया था। और आज की पीढ़ी जो है अगर यही रहेगा रफ्तार तो नौजवान लोग साठ तो देख भी नहीं पाएंगे।
उम्र क्या है आपकी अभी?
अभी सर सत्तर वर्ष है जी,
सत्तर वर्ष है। लेकिन जिस तरह से ये पहली घटना नहीं है, शायद हम जिस तरह से अखबारों ने छापा है ये पहली घटना नहीं है, इससे पहले भी आग लगने की घटनाएं निरंतर होती रहती है यहाँ पे।
लेकिन हल्का सीसीएल क्षेत्र में इतना बड़ा नहीं हुआ था जित
इसी पावर इसी पावर प्लांट में भेल के ही गोडाउन में इससे पहले भी आग लगी थी।
हाँ, वो हल्का था, वो बहुत ज़्यादा नहीं था, उस माने बर्दाश्त योग्य था। लेकिन कल का जो घटना है बर्दाश्त योग्य नहीं है। इससे अगर एक आध घंटा हवा का प्रकोप नहीं बढ़ता तो कितने की मौत हो जाती।
क्या लाभ मिला आपको इस पावर प्लांट बनने से?
यहाँ के लोगों को चॉकलेट मिला, मिठाई के आशा में थे कि बड़ा बड़ा रसगुल्ला मिलेगा, लेकिन मीठा टॉफ़ी टॉफ़ी मिला, हम लोगों की ज़मीन गई, यहाँ का वातावरण दूषित हुआ, यहाँ का शुद्ध हवा, शुद्ध पानी। अभी कुआं पर देखा जाए तो वो जो गैस अथी धूल धुआं जो निकलता है, एक परत जमा हुआ है। यहाँ कुआं का पानी पीने के लिए लोग विवश हैं, शुद्ध हवा नहीं मिल पा रहा है। और गर्मी का तो खैर कहना ही नहीं है, जो हम लोग चैन की ज़िंदगी जीते थे, आज हम लोग तकलीफ़ की ज़िंदगी जी रहे हैं।
लेकिन अभी एक चिमनी शायद चालू हुआ है, अभी दो चिमनी, दो हो गया है।
दो हो गया है, दो हो गया है,
टोटल कितने चिमनियाँ हैं?
तीन।
तीन। अगर तीनों चालू हो जाएंगे तो फिर आप लोग यहाँ पे तो रह नहीं पाएंगे।
यहाँ तो टिकने लायक नहीं रहेगा, दस बरस के बाद यहाँ गांव छोड़ के भागना पड़ेगा।
बिजली की समस्या क्या है?
बिजली की समस्या यही है कि हम लोगों के यहाँ प्लांट से पूरा देश उज्ज्वला हो रहा है, लेकिन हम लोग दीपक तले अंधेरा है। अभी आप हमारे नज़दीक आए हुए हैं, मैं बिजली रहता तो मैं घर में बैठा था, गर्मी से मैं बाहर आपको बैठाया हूँ, मुझे स्वच्छ हवा मिले, अंदर तो रहने लायक नहीं है।
तो क्या कहते हैं यहाँ के जो विधायक हैं किशुन दास?
ये सब विधायक एमपी इलेक्शन के सब हवा समय में खूब हवा दिखाएंगे, और जब अपना काम बन जाएगा तो ये लोग अपना मिलजुल के काम निकालने में रहते हैं लोग, यही है।
किशुन दास कहते हैं कि हमने जो मुआवजा दिलाया है वो सर्वश्रेष्ठ है, यहाँ के लोगों को जो मुआवजा मिल रहा था।
वो मुआवजा वो क्या दिलाएंगे, मुआवजा तो पहले ही मिल चुका है, वो तो आज चार साल पहले विधायक बने, चार साल से पहले हम लोगों को मुआवजा मिल चुका है।
जीएम लैंड की बात कर रहे थे, वो गरमजूरा ज़मीन की जो पेमेंट नहीं कर रही थी ntpc, उसका मुआवजा उन्होंने दिलाया है, ऐसा उनका कहना है।
जीएम लैंड का कुछ लोगों को मिला है, सौतेलापन व्यवहार हुआ है, सबों को नहीं मिला।
मुँह मुँह चीन चीन के दिया गया।
हाँ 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 हाँ,
क्या कारण रहा होगा मुँह चीन के देने का?
जैसे जो हल्ला किया, जो थोड़ा आगे पीछे लगा रहा उसको मिला, और जो नहीं सीधा साधा किसान मारा गया।
हाँ। अच्छा, तो क्या समझते हैं आप, इस तरह से पावर प्लांट बनना क्या देश हित के लिए अच्छा है, यहाँ के लोगों के लिए अच्छा है, किसके लिए अच्छा है या बुरा है?
पहले तो हम लोग यही उम्मीद किए थे कि हम लोगों का बहुत बड़ा विकास होगा, लेकिन अब विकास की सपना देखे थे, लेकिन यहाँ तो अब नज़र के सामने विनाश भी देख रहे हैं।
हम्म।
कुछ ही दिनों के बाद हम लोगों को गांव छोड़ के भागना पड़ेगा। जब स्वस्थ जीवन नहीं रहेगा, स्वस्थ हवा नहीं मिलेगा, स्वस्थ पानी नहीं मिलेगा, स्वच्छ, तो हम लोग यहाँ कैसे रह पाएंगे।
तो जो लोग अभी जो वोट मांगने आएंगे इस टाइम पे, जो नेता आपके घर पे आएंगे, आपके दरवाजे पे आएंगे, तो उससे कैसे डील हो पाएगी और क्या बातें, क्या मुद्दा रहेगा इस टाइम पे?
देखिए, ये तो मुद्दा रहता है कि विकास हो, बेरोजगारों को नौकरी मिले, महंगी पर कंट्रोल हो, ये सब मुद्दा रहता है।
हम्म।
लेकिन लोग लुभावना देते हैं, कोई कुछ करने वाला नहीं है। कोई थोड़ा मोड़ा किया, नाम कमाया, बस ये सब का वही काम है।
महंगाई पे क्या बोलेंगे? महंगाई महंगाई
महंगाई तो कोई नहीं लगता है महंगाई कंट्रोल होगा, कोई सरकार नहीं कर पाया, महंगाई क्या कंट्रोल होगा। किसान तो मारे जा रहे हैं, किसान के लिए क्या किया जा रहा है?
आपकी पशुओं के चारा का जो दावे किए गए कि सब कुछ ठीक है।
कुछ नहीं, किसी को कुछ नहीं मिला, किसी को कुछ नहीं, कोई पशु के लिए नहीं चारा व्यवस्था हुआ और जंगल जो था उजड़ गया।
हाँ।
कोलियरी क्षेत्र होने से गाछ वृक्ष था, स्वच्छ हवा मिलता था, जानवर को हम लोग खिलाते थे, डहनी पत्ता ला करके घास मिलता था, वो सब भी समाप्त हो गया।
अच्छा, इस पावर प्लांट से कितने गांव प्रभावित हुए हैं पूरी तरह से?
छः मूल रूप से छः गांव प्रभावित हैं।
कौन कौन से?
कामता, गाड़ीलोंग, टंडवा, राहम, दुंदुआ, मंजराही। ये
तो फा, फ़ायदा किस गांव को हुआ ज़्यादा?
फायदा नहीं के बराबर हुआ, सिर्फ बेरोजगारी में थोड़ा सा कर रहे हैं ना, चॉकलेट मिला लोगों को। मान लीजिए हम लोग पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार का लड़का लोग बेरोजगार था, कुछ नहीं है तो धूप में झुलस रहा है।
अच्छा, जिस प, पा, पावर प्लांट के लिए जो ये बनाया गया है, डैम बनाया गया है, वहाँ पे कौन सी किस्म की ज़मीन थी पहले?
सब उपजाऊ ज़मीन थी जो अभी वहाँ तो बेकार हो गया। हम लोगों का जीने का माने कृषि बहुल क्षेत्र था ये। किसान इस महंगी में अगर अपना उत्पादन करके सामान सब्जी भी बेचते तो इससे बढ़िया जीवन बीतता। बगल में देखिए बड़का गांव है, सिमरिया के नज़दीक डाड़ी है, वहाँ के लोग किसान लाभान्वित हैं। नहीं हुआ तो क्या हुआ। पत्थलगड्डा एक ऐसा क्षेत्र है जो वहाँ किसान, कोई किसान लाखपति से नीचे नहीं है, करोड़पति हो गए।
तो वहाँ पे भी सीसीएल है शायद?
नहीं है वहाँ, वहाँ नहीं है।
नहीं।
यहाँ हम लोग के यहाँ है।
तो वो डैम बनाने समय किस क्या बोलकर ज़मीनें ली गई कि सिंचाई के लिए पानी दिया जाएगा आपको, या फिर आपको पीने के लिए पानी दिया जाएगा, या फिर क्या बोल?
आप लोग को सब तरह का सुविधा मिलेगा, किसान को सुविधा मिलेगा, बेरोजगारों को सुविधा मिलेगा, व्यापारियों को सुविधा मिलेगा, लेकिन किसान को तो कुछ मिला नहीं। बेरोजगारों को वही थोड़ा मोड़ा हल्का फुल्का काम उम दे के माने प्रहरी के रूप में, गार्ड के रूप में लगाया गया। टेक्निकल इस क्षेत्र में लोग है नहीं,
आप आपकी ज़मीनें गई है इस पावर प्लांट में?
कुछ नहीं है।
कुछ गई है। मुआवजा से संतुष्ट हैं लगता है आप?
देखिए, हम लोग तो विकास की सपना देखे थे तो लग रहा था कि विकास होगा। अब मुआवजा से संतुष्ट जमीन रहता तो उससे बेसी कीमत मिलता।
अब
तो क्या समझे, संतुष्ट विकास से संतुष्ट नहीं है या मुआवजा से संतुष्ट नहीं है?
विकास से भी संतुष्ट नहीं है।
तो मुआवजे से भी संतुष्ट नहीं हुए।
मुआवजा तो है ही, संतुष्ट नाम का बात ही नहीं है। अभी जो चीज़ एक कट्ठा एक एकड़ ज़मीन बीस लाख में लिया गया, अभी एक कट्ठा ज़मीन का कीमत बीस लाख।
तो प्रभावित क्षेत्रों के लिए क्या किया गया? स्कूल्स, हॉस्पिटल्स,
कुछ नहीं, कुछ नहीं। हॉस्पिटल एक दो रोज सप्ताह में लगाया जाता है डॉक्टर लोगों को।
वही मोबाइल क्लिनिक जो गाड़ी से आते हैं, पैरासीटामोल वाला।
हाँ हाँ, मोबाइल के लिए, बस बस बस।
और स्कूल बच्चों के लिए?
बच्चे के लोगों के लिए जहाँ तहाँ स्कूल है गांव गांव में, वहाँ कुछ
वो तो सरकारी स्कूल, इसके द्वारा ntpc के द्वारा क्या लिया गया?
एगो डीएवी स्कूल बना है, लेकिन वहाँ हाँ हाँ टंडवा बाज़ार के बगल में।
कहाँ पे? अंदर? अच्छा, तो वहाँ पे किसके बच्चे पढ़ते हैं?
उसमें जो किसान प्रभावित हैं उनके भी बच्चे पढ़ते हैं, और अधिकतर बच्चे तो जहाँ काम कर रहे हैं ntpc में, भेल में, उन लोग के बच्चे पढ़ते हैं।
प्रभावित है। तो वो पावर प्लांट के अंदर वो स्कूल है या फिर बाहर है?
नहीं, पावर प्लांट के बाहर है स्कूल, ठीक जगह पर है जी।
पावर प्लांट के बाहर। लेकिन ज़्यादातर जो बच्चे, जो कर्मचारी काम करते हैं उनके बच्चे हैं, ग्रामीण के बच्चे नहीं हैं।
ग्रामीण के बच्चे भी हैं, कुछ हैं।
कुछ हैं। एडमिशन होने में दिक्कत होता है या फिर क्या हो जाता है?
प्रक्रिया बहुत लंबी है और हम किसानों के लिए वहाँ उतना महंगी फीस उस दे के पढ़ाना संभव नहीं।
हम्म। तो किसके लिए स्कूल किसने खोला है? ntpc ने फीस लेके पढ़ाती है या फिर प्रभावित?
फीस फीस लेकर के नाम है कि हम सुविधा दे रहे हैं, चार हज़ार के जगह हम एक हज़ार ले रहे हैं, तो एक हज़ार क्या लेंगे, वो तो तीन हज़ार ले रहे हैं, एक हज़ार छूट मिल रहा है, उल्टा है।
हाँ, ये ये स्थिति है।
हाँ,
एरिया बताएंगे कहाँ पे है?
ये आपका रेंज ऑफिस के पीछे वो फोर लाइन जो गया है उससे पहले जोड़ा।
हाँ हाँ, चलिए, आ, आपका शुभ नाम?
मेरा नाम विजय कुमार गिरी, घर यहीं गाड़ी लोग है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
समाज सेवा से हम जुड़े हुए भी हैं, ऐसे किसान के हित में ही हम लोग कुछ काम किए हैं।